Hi friends, मैं हूं आपका दोस्त अजमत। आज ये ओरिजिनल देसी murgi ke bacho का Day 32 morning चल रहा है दोस्त। सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। अभी बच्चों को ओपन कर लेते हैं दोस्त। इसका डोर इस तरह से है यहाँ पर, तो ये खोल लेंगे, बाहर आ जाएंगे बच्चे। अभी देखिए सब बच्चे एकदम ठीक ठाक लग रहे हैं, एक भी डैमेज या कमज़ोर नहीं लग रहा है, सारे के सारे अच्छे हैं। पानी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है और दाना भी थोड़ा सा ही है, तो हम फ्रेश वाटर दे देते हैं आज और दाना दे देते हैं। दाने में आपके पास फिनिशर फीड है तो आप एक महीने के बाद फिनिशर फीड इस्तेमाल कर सकते हो। अगर फिनिशर फीड नहीं मिल रहा है आपके पास तो जवारी, मक्का, बाजरा, सोयाबीन और कोंडा, इस तरह के आइटम मिलाकर घी भी दे सकते हो। इस तरह से पिसाकर एक बार Day 32 के बच्चे किस तरह से दिखते हैं ये भी देख लीजिए दोस्त। प्योर ओरिजिनल देसी murgi ke bache ये, इसीलिए उतनी ग्रोथ नहीं दिख रही है दूसरे किस्म के जैसा। दूसरे किस्म की जो मुर्गियाँ रहते हैं, बच्चे रहते हैं, वो एकदम तेज़ी से बढ़ते हैं, वो एकवें दिन से ही जैसे खाते रहते हैं उसे बढ़ते रहते हैं। और ये प्योर ओरिजिनल देसी में क्या है, ग्रोथ थोड़ा कम आती है दोस्त। एक महीने तक तो बिल्कुल कम आती है, एक महीने के बाद थोड़ा ज़्यादा ग्रोथ आती है। देखते हैं इसके बाद कितनी ग्रोथ आती है। इसे हम क्या कर रहे हैं, जो मक्का और बाजरा और जवारी, ये तीन आइटम मिलाकर दे रहे हैं। अगर से हम सोयाबीन और बा-, स्टार्टर फीड इस तरह के आइटम मिलाकर खिलाएंगे ना, और भी तेज़ी से ग्रोथ आती थी। अगर से आप वो डाल रहे हो तो च-, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं मिल रहा है आपके पास तो इस तरह के देसी तरीके से भी पाल सकते हो। तो आज Day 32 पे क्या करेंगे दोस्त, हम फ्रेश पानी दे देंगे। पानी में कुछ भी नहीं मिला, जैसा अच्छे से नल का पानी हो आपके पास, फिल्टर वाटर हो, कुछ भी दे सकते हो। और दाना जो बताया हूँ वो दे दीजिए। इसके साथ साथ आप जब भी सब्ज़ी काट रहे हो सालन बनाने के लिए, जो भी बच जाती है वेस्टेज, वो आराम से मिक्सी में डालकर पीस कर हो जाए या बारीक सी कट कर कर भी आप डाल सकते हो बच्चों को। अच्छे से विटामिन्स मिलेंगे, जल्दी ग्रोथ भी आएगी बच्चों में। अभी देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा हरा घास ले लिया हूँ और सब्ज़ी जो तुरई रहती है, तुरई का जो छिलटा निकालते हैं हम सालन बनाते जब बच जाता है वो, और थोड़े से फूल भी घर के पास जो झाड़ों को रहते हैं, ये फूल भी ले लिया हूँ। इस तरह से हम ये पूरे निकाल लेंगे, निकाल कर मिक्सी में डाल देंगे। थोड़ा सा बारीक टुकड़े टुकड़े क-, हुए जैसा ग्राइंडर में थोड़ा सा पीस कर देखेंगे क्या होगा। देखिए मैं फूल और तुरई का जो छिलटा रहता है ये दो मिलाकर पीस कर देखा हूँ। देखिए यहाँ पर टुकड़े टुकड़े अच्छा सा हुआ है। ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाना है आपको, बस कट करना है। बारीक से टुकड़े टुकड़े हो गए तो बस है, बच्चों के मुंह में अच्छा खाने आए जैसा। और अभी घास भी मिक्सी में डालकर थोड़ा बारीक करने की कोशिश करते हैं। देखिए अभी यहाँ पर बारीक सा हो गया है इस तरह से। अभी हम क्या करेंगे, बच्चों के पास लेके जाएंगे, लेके जाकर बच्चों के पार्टीशन में अंदर रख देंगे। देखिए एक बार किस तरह से हुए ये अच्छे लगभग, देखते हैं खाएंगे या नहीं खाएंगे बच्चे ये भी। अभी देखिए फ्रेश वाटर रख दिया हूँ मैं इस तरह से, कुछ भी नहीं मिलाया हूँ, ना ही लेक्सिन पाउडर मिलाया हूँ, ना ही विमरोल मिलाया हूँ, कुछ भी नहीं। दाना भी रख दिया हूँ, मक्का, जवारी और बाजरा, ये तीन पीसे हुआ है, अ, जो फीड के फीड में हम दे रहे हैं। अगर आपके पास फिनिशर फीड है तो बहुत बेहतर है दोस्त, ग्रोथ जल्दी आने के लिए। बाजू में कॉर्नर में बर्तन में जो सब्ज़ी पीसे है दोस्त हम वो भी रख दिया हूँ। अभी मिलते हैं फिर शाम में।
अभी नाइट के सेवन ओ क्लॉक हो रहे हैं दोस्त, सारा अच्छा ढाप दिए मुझ दिए बच्चों को सेफ्टी से। फिर अभी डिस्टर्ब करें बच्चों को, ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करते, बच्चे सारे अच्छे ही दिख रहे। फिर मिलते हैं अभी मॉर्निंग Day 33 पे क्या होता है ये भी देखते हैं। अभी Day 33 मॉर्निंग स्टार्ट होता है दोस्त, सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। बच्चों को खोल लेते हैं एक बार, खोल कर देखते हैं बच्चे सारे अच्छे हैं, एक्टिव है या नहीं है। पानी देखिए अच्छा सा ही है, पानी फिर भी फेंक कर साफ़ पानी भर लेते हैं और दाना भी ऑलमोस्ट ख़त्म होने आया है। और जो सब्ज़ी डाले थे हम जो कल मॉर्निंग है अभी या नहीं है, ख़त्म हो गई है, देखते हैं बच्चे खाए हैं या नहीं खाए। बच्चों को देखिए एक बार, थोड़ा सा डल लग रहा है मुझे, काला बच्चा देखिए थोड़ा सा सुस्त लग रहे हैं दूसरे बच्चे। अभी यहाँ पर देखिए जो भी सब्ज़ी डाले हम वो सारी कंप्लीट हो गई है, सारे के सारे खा लिए। एक बार टोटल खोलते हैं ओपन, जब बाहर निकलेंगे बच्चे। अभी देखिए और एक ऑब्जर्व करे होगे आप, इधर की लाइट जल रही है, उधर साइड की लाइट बंद हो गई है, ताकि बच्चों को नाइट में थोड़ी सी ठंड भी लगी होगी, इसीलिए जो काला बच्चा थोड़ा सा एक जगह मतलब जैसे पंख ढीले छोड़े जैसा छोड़ा है वो। अभी बाहर छोड़ा हूँ मैं बच्चों को, देखते हैं धूप में थोड़ी देर धूप लगते ही कंट्रोल हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे बच्चे। तो एक बल्ब जल गया लगता है, उसे निकाल लेंगे अभी, देखते हैं जलाए या नहीं जलाए ये भी देखते हैं। बच्चों को दो बल्ब लगाने का और एक ये भी फ़ायदा रहता है दोस्त, एक चले भी गया ना दूसरा बल्ब थोड़ा कवर करेगा बच्चों को। अभी देखिए चुमटियाँ देखिए यहाँ पर बहुत सारी चुमटियाँ, लाल चुमटियाँ आए हैं नाइट में, ये भी काटे हैं क्या बच्चों को इतने एकदम। बच्चे तो मुर्गियाँ या बच्चे murgi ke bache चुमटियों को खाते हैं ज़्यादातर, बट यहाँ पर बहुत तादाद, ज़्यादा तादाद में चुमटियाँ हैं, लाल चुमटियाँ जो अच्छे से बहुत काटते हैं दबाकर। अभी मैं क्या करूँगा दोस्त, ये वाला पार्टीशन ये जो मुर्गियाँ का बच्चों का रखे थे वो उठा दिया हूँ। यहाँ पर देखिए बच्चे एकदम खाली है यहाँ पर। अभी चुमटियाँ देखते हैं एक बार कितने हैं, देखिए यहाँ पर वीडियो जूम कर रहा हूँ, थोड़ा सा दिख रहा है आपको क्लैरिटी से। देखिए एक बार चकले पे भी कितने एकदम चुमटियाँ, ये सारे बच्चों के कान में गए या आंख के पास काटेंगे तो बहुत मुश्किल होगी। तो देखिए एकदम चुमटियाँ हैं यहाँ पर। अभी मैं क्या करूँगा, वो वाला जो पार्टीशन था, पार्टीशन के अंदर थे तो ऐसा चे-, चेंज कर दिया हूँ थोड़ा सा इसकी जगह। वो कॉर्नर पे था तो पहले कॉर्नर पे ला लिया हूँ मैं यहाँ पर, इधर से चुमटियाँ नहीं है। तो अभी क्या करते हैं, बच्चों को ये पार्टीशन में, इधर के पार्टीशन में डाल देते हैं जहाँ पर चुमटियाँ नहीं है, और थोड़ी देर खाली छोड़ते हैं बच्चों को, देखते हैं खा लेंगे वो चुमटियों को या नहीं खाएंगे। तब तक क्या करेंगे, एक लीटर फ्रेश वाटर ले लिया हूँ, इसमें आज लेक्सिन पाउडर डालते हैं। लेक्सिन पाउडर कितनी डालना है, एक ढक्कन ले लीजिए जो एक एम एल या आधा एम एल, दो एम एल का रहता है इस तरह से। तो आधा एम एल की जितनी जगह है जो ढक्कन में, तो उसमें क्या करना है आपको, आधा एम एल पाउडर भर लेना है। भर लेकर एक लीटर पानी में डाल देना है, घुला देना है। घुलाकर बच्चों को पीने के पानी में साफ़, जहाँ पर बर्तन रख रहे हो आप वो बर्तन साफ़ कर कर बच्चों के पीने के पानी में पानी डाल देना है दोस्त। देखिए इस तरह के फ्रेश बर्तन में मैं धो लेकर क्या कर रहा हूँ, पानी डाल दे रहा हूँ जो लेक्सिन पाउडर मिलाए हैं हम।
अभी देखिए दोस्त, अंदर एक ताट का थैला भी डाल दिया हूँ ताकि नाइट में फर्शी ठंडी होकर बच्चों को ठंडी ना लगे, इसीलिए अच्छे से ताट का थैला झटक कर ताट का थैला भी डाल दिए, दाना भी डाल दिए, पानी भी डाल दिए, सब एकदम ठीक ठाक है, अच्छे से बच्चे भी एक्टिव है। फिर मिलते हैं अभी शाम में। अभी इवनिंग के 5:30 हो रहे हैं दोस्त, सब बच्चे अंदर आ गए थे, इसीलिए डोर लगा देकर आराम से पूरा बुनता अच्छे से उड़ा दिया हूँ, ठंड अंदर नहीं गई, सब बिल्कुल अच्छे से है। अभी अभी नाइट के इलेवन ओ क्लॉक हो रहे हैं दोस्त, थोड़ा सा मुझे बच्चों की आवाज़ आ रही है ज़्यादा चिल्लाने की, चीखने की, तो मैं इसीलिए क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा बाहर आकर देख रहा हूँ कुछ भी बच्चे मिस हो गए हैं या नहीं मिस हुए कहकर, क्योंकि जब हम नई जगह करें ना, मतलब अलग जगह, ये जो इसका पार्टीशन था बच्चों का सामने जगह में था, तो अभी पीछे जगह में लिए ना, तो इसीलिए बच्चे कुछ नहीं गए हैं क्या, किधर भी अटक गए हैं क्या, ये देख रहा हूँ अभी मैं। एक बार सुनिए, बच्चों की आवाज़ तो आ रही है बट बच्चे दिखाई नहीं दे रहे, इसमें अटके हैं क्या कुछ बच्चे? हाँ एक बच्चा दिख रहा है, बच्चा ही है, हाँ बच्चा ही है। लगता है बिल्ली वगैरह कुछ आई थी शायद, इसलिए बहुत सारा डर गया है बच्चा। एकदम ठीक है, अच्छा ही है। तो अभी और एक भी बच्चे की आवाज़ आ रही है मुझे, देखते हैं ये बच्चे को कुछ भी डैमेज हुआ है या नहीं हुआ है। अच्छा है, ये भी देख लेते हैं एक बार, ताकि नई जगह है ना, इसीलिए नई जगह में नहीं जाकर जाली में छुप गए थे या फंस गए थे ये पता नहीं। तो इधर साइड आपको हमेशा चेक करना है एक बार, जाली के राउंड ऑफ भी चेक करना है इस तरह से, अगर जाली हो तो आपके पास। तो ये बच्चे को छोड़ देते हैं ऊपर से यहाँ पर छोड़कर, और दूसरे बच्चे कन भी चलते हैं, देखते हैं, वो भी बच्चा ढूँढने की कोशिश करते हैं उसे। और एक भी आवाज़ आ रही है मुझे, तो यहाँ पर ऊपर से मैं थोड़ा सा निकाल कर छोड़ देता हूँ बच्चे को। बच्चा तो ठीक ही लग रहा है मुझे, डैमेज कुछ भी नहीं है। कल एक बार गिन भी लेते हैं सारे बच्चों को एक बार, कल के वीडियो में पूरे बच्चों को गिन लेते हैं। ऊपर से छोड़ दिया हूँ मैं बच्चे को। अभी क्या क्या करते हैं, और एक भी बच्चे की आवाज़ आ रही है, उसे भी ढूंढ लेते हैं बच्चों को। कहाँ पर है, बाहर है, किधर से आ रही है आवाज़, क्या यहीं पर है? ये जाली पार होकर तो नहीं जाएंगे इसमें से, बट ढूंढना पड़ेगा। यहाँ पर है बच्चा, दिख रहा है बच्चे की जरा ही, हाँ बच्चा ही है। देखिए बहुत डर गए हैं बच्चे, लगता है बिल्ली या चूहा कुछ भी आया था। देखिए अच्छे से डैमेज तो नहीं हुआ है, मस्त है सारे बच्चे, अच्छे से सुने हैं। मैं भी अभी इलेवन ओ क्लॉक हो रही है, थोड़ा सा वीडियोस एडिटिंग कर रहा था मैं, इसीलिए सुने आया है जल्दी से, इसीलिए बाहर आ गया हूँ। किस्मत भी अच्छी है बच्चों की भी और अपनी भी। एक बार मोबाइल अंदर डालकर बच्चों को देख लेते हैं, सारे बच्चे ठीक ठाक है। हाँ ठीक ठाक है, बट वो कॉर्नर में चले गए, उधर कॉर्नर में, बट दो लाइट डाले हम तो बेटर है। तो अभी बच्चों को ठंड नहीं गया जैसा अच्छे से बंद कर लेते हैं। बंद कर कर कल के मॉर्निंग के वीडियो में मिलते हैं। कल मॉर्निंग डे 34 और 35 दो वी-, दो दिन के वीडियोस आएंगे, इसलिए मिस मत होना। और बच्चों को कल गिन भी देते हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कल का वीडियो। और कल क्या करते हैं ये भी बहुत मज़ा आने वाली है, इसलिए वीडियोस मिस मत होना। अरे अगले भी वीडियोस आने के लिए सब्सक्राइब कर लेकर बेल आइकॉन की घंटी दबाकर ऑल कर लीजिए दोस्त। Thank you so much, have a nice day. एक बार फिर भी चेक कर ले रहा हूँ और भी बच्चे बच्चे हैं या नहीं है, नहीं है, सब ठीक ठाक है। तो देखते हैं कल कितने बच्चे निकलेंगे।